गुड मॉर्निंग फिफ्थ क्लास। बच्चों देखो, आपको मैं वैदिक गणित में प्रश्नावली चार ओपन करना बुक में से, ठीक है। वैदिक गणित में आपको कुछ नियम सिखा रही हूँ। आपके सामने पांच नियम है, first, second, third, fourth, fifth. First नियम में देखो क्या है, एकाधिक का अर्थ, जैसे सात का एकाधिक, सात के ऊपर पॉइंट लिखा हुआ है, देखो दिखाई दे रहा है ना आपको, सात के ऊपर पॉइंट है, इसका मतलब है सात प्लस एक बराबर आठ, यानी एकाधिक का अर्थ
हो गया सात पॉइंट बराबर सात प्लस एक, आठ, ठीक है। फिर है सेकंड नियम, एक न्यून का अर्थ है जैसे छह का एक न्यून, तो आप छह के नीचे पॉइंट लगा के लगाएंगे, छह के नीचे पॉइंट लगा हुआ है, इसका मतलब छह माइनस एक बराबर जीरो फाइव, यानी जीरो पाँच आ जाएंगे। दिख रहा है आपको? दोबारा देखो, एक न्यून का अर्थ है छह का एक न्यून। अब जैसे आपको छह का एक न्यून ज्ञात करना है तो छह के नीचे पॉइंट आ जाएगा, फिर छह माइनस एक यानी पाँच आ जाएंगे। इसी तरह जैसे सात का न्यून ज्ञात करोगे तो सात के नीचे एक पॉइंट आ जाएगा, सात माइनस एक छह आ जाएगा। तो आपको एक न्यून का अर्थ आपको इसमें बताया गया है। फिर है थर्ड नियम है आपके सामने, एकाधिक पूर्वेन का अर्थ है जैसे सोलह में अंक छह का एकाधिक पूर्वेन, तो सोलह के ऊपर बिंदु है, इसका मतलब छब्बीस हो जाएंगे, ठीक है। सोलह के ऊपर बिंदु है यहाँ पे, तो सोलह का एकाधिक पूर्वेन हो जाएगा छब्बीस। सोलह में आप दस जोड़ देंगे तो छब्बीस हो जाएंगे। दोबारा देखो, एकाधिक पूर्वेन का अर्थ जैसे सोलह में अंक छह का एकाधिक पूर्वेन, तो सोलह में जो छह अंक है इसमें देखो यहाँ पे एक बढ़ जाएगा, यहाँ एक है तो ये दो हो जाएंगे, तो छब्बीस हो गए ना, तो इसको बोलेंगे एकाधिक पूर्वेन। क्या बोलेंगे? एकाधिक पूर्वेन। आप कोई सी भी संख्या रख लेना, ऊपर एक बिंदु रख देना, तो आप देखेंगे दहाई वाला अंक बढ़ जाएगा, ठीक है। फिर आप देखो चौथा नियम है एक न्यूनेन पूर्वेन का अर्थ। एक न्यूनेन पूर्वेन का अर्थ जैसे चार सौ इक्कीस में अंक दो का एक न्यूनेन पूर्वेन, तो दो का अंक क्या हो जाएगा, यहाँ पे चार के नीचे बिंदु है यानी कि दो, ये एक माइनस हो जाएगा तो तीन हो जाएंगे। चार सौ इक्कीस है तो ये तीन सौ इक्कीस हो जाएंगे। दोबारा समझ लो, एक न्यूनेन पूर्वेन। वैदिक गणित में आपको ये दो तीन चीजें सिखाई गई है, इनको ध्यान से देखो, इसी के आधार पर आपके क्वेश्चन है। एक न्यूनेन पूर्वेन का अर्थ है जैसे चार सौ इक्कीस में अंक दो का एक न्यूनेन पूर्वेन, मतलब दो, दो का हमें अंक चार के नीचे पॉइंट लगा हुआ है तो इसका मतलब एक संख्या कम हो जाएगी, तो यहाँ तीन हो जाएंगे, तीन सौ इक्कीस हो जाएंगे।
अब देखो परम मित्र अंक, ये आपके मेन पॉइंट है, इसको ध्यान में रखेंगे। परम मित्र अंक, जिन दो अंकों का योग दस होता है वे दोनों एक अंक परस्पर परम मित्र अंक होते हैं। मतलब जब जो दो अंक मिलकर दस होते हैं तो वह एक दूसरे के परम मित्र अंक होते हैं। दोबारा समझ लो, परम मित्र अंक जिन दो अंकों का योग दस होता है वे दोनों अंक परस्पर परम मित्र अंक होते हैं। जैसे अब आपको उदाहरण दिए गए हैं यहाँ पे, या आप देखोगे तो समझ में आ जाएगा। जैसे एक का परम मित्र अंक नौ, क्योंकि नौ और एक दस होता है तो ये एक का परम मित्र अंक क्या हो गया, नौ। फिर है चार का परम मित्र अंक छह, क्योंकि चार और छह मिलके दस होता है। आपको पहले ही बताया गया है कि जिन दो अंकों का योग दस होता है वो आपस में परम मित्र अंक कहलाते हैं। चार का परम मित्र अंक है छह, चार और छह दस होते हैं। सात का परम मित्र अंक है तीन, क्योंकि सात और तीन कितने होते हैं, दस। तो ये एक दूसरे के परम मित्र अंक हो गए ना, सात इसका है और तीन इसका है। इसी तरह दो का परम मित्र अंक आठ, क्योंकि दो और आठ कितने होते हैं, दस। पांच का परम मित्र अंक पांच, क्योंकि पांच और पांच कितने होता है बच्चों, दस होता है, तो पांच का परम मित्र अंक पांच हो जाएगा। आठ का परम मित्र अंक दो, क्योंकि आठ और दो कितने होते हैं, दस होते हैं। इस तरह से आपको इन पांच नियम में आपको फाइव वाला नियम ज्यादा याद करना है, क्योंकि बिल्कुल सरल है, इजी है, आपको याद भी हो जाएगा। जिन दो अंकों का योग दस होता है वे दोनों अंक परस्पर परम मित्र अंक होते हैं। आपको ये संख्याएं दी गई, कोई सी भी संख्या ले सकता है, जैसे सात का तीन, आठ का दो, पांच का पांच, छह का चार और सात का तीन। इस तरह से आप इनको उदाहरण दे करके समझ सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आपको मैंने ये एक, दो, तीन, चार, पाँच नियम बताए हैं। इन नियमों को आप पेज नंबर प्रश्नावली चार में देखेंगे, वैदिक गणित में आपकी बुक में है, उसको देखेंगे, खोलेंगे और ये आपको पांच नियम उसमें दिए गए हैं, इनको अच्छे से समझेंगे। इन पांच नियम के आधार पे आपके इस प्रश्नावली में सवाल आए हैं जिनको आप करेंगे। ठीक है, पहले आप इनको कॉपी में उतारेंगे और सुंदर सुंदर राइटिंग में मुझे भेजेंगे। Thank you.